हेलो, rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई recipe लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये recipe पसंद आएगी। अगर आपको ये recipe अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम gajar ke laddu बनाएंगे। अभी सर्दियों में अच्छी अच्छी गाजर आ रही है तो हम गाजर की कई सारी recipe बना सकते हैं। ये मैंने तीन गाजर लिए, इनको धो के छील के ले लिए। अब हम इसे बड़े-बड़े टुकड़ों में काट के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारी गाजर को काट लिया है। अगर आपकी गाजर ज़्यादा मोटी है तो आप उसे छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं। अब हम एक पैन लेंगे और उसमें घी डालेंगे। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। अगर आपके पास पहले से यूज़ किया हुआ घी है तो आप वो भी ले सकते हैं इसमें। ये देखिए, घी हमारा गर्म हो गया। अब हमने जो गाजर काट के रखी है वो इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम पे हमें गाजर को उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई करना है। मैंने गाजर के हलवे की दो से तीन recipe शेयर की है। बिना चीनी गुड़ वाले गाजर के हलवे की recipe भी मैंने आपके साथ शेयर की है। गाजर की खीर की recipe भी मैंने आपके साथ शेयर की है और गाजर की बर्फ़ी की recipe भी शेयर की है। अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, आपको बहुत सारी गाजर की recipe मिल जाएगी। और ये देखिए, हमारी गाजर अच्छे से फ्राई होने लगी है और जैसे जैसे ये फ्राई होगी इनका कलर चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ये लाल से ऑरेंज हो गई है। अब थोड़ी देर हम इसे और फ्राई करेंगे और ये देखिए, गाजर हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। ये देखिए, बीच में से टूट रही है। तो अब हम गाजर को निकाल लेते हैं। आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये recipe कैसी लगी। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और आपको कोई और recipe देखनी है तो आप कमेंट करके बताइए। ये देखिए, हमने गाजर को फ्राई कर लिया और ये अच्छे से ठंडी भी हो गई है। अब हम इसे एक मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें दो से तीन चम्मच दूध डाल देंगे ताकि ये अच्छे से पिस के तैयार हो जाए। हमें गाजर को बिल्कुल बारीक पीसना है। ये देखिए, हमारी गाजर पिस के तैयार हो चुकी है। अब हम एक कटोरी लेंगे और उसमें आधा कटोरी हम कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है, मिल्क पाउडर है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये लगभग तीन चम्मच है। और अब हम इसमें एक कटोरी दूध डालेंगे। ये मेरा पहले से गर्म किया हुआ दूध है, ठंडा करके लिया है इसको।
कस्टर्ड पाउडर को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें बाद में यूज़ करना है। अब हम फिर से चलते हैं गैस की तरफ। अभी पैन में घी ज़्यादा है तो हम थोड़ा सा घी इसमें से निकाल के रख लेंगे, बाद में कोई रेसिपी बनाएंगे तब हम यूज़ कर लेंगे। ये देखिए मैंने आधा घी निकाल लिया और आधा घी बचा के रखा है। अब हम इसमें आधा कटोरी सूजी ऐड करेंगे। ये मैंने बारीक वाली सूजी ली है, आपके पास जो भी सूजी है आप वो ले सकते हैं। अब हमें सूजी को लगातार चलाते हुए भूनना है। सूजी को मैं तब तक पकाना है जब तक कि सूजी का हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता। गैस की फ्लेम हमें मीडियम में रखनी है और सूजी जब भुनने लग जाएगी तो इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लग जाती है। पाँच से छः मिनट में हमारी सूजी भुन के तैयार हो जाएगी। आपने ये रेसिपी पहले ट्राई की है तो आप कमेंट करके बताइएगा। ये देखिए सूजी का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब हमने जो गाजर का पेस्ट बना के रखा है वो इसमें ऐड कर देंगे। आप ये laddu ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप बना के फ्रिज में रख सकते हैं। ये पाँच से छः दिन तक बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। ये हमने सारा गाजर का पेस्ट इसमें डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें पूरे टाइम तक लो ही रखनी है। जैसे ही हम इसमें गाजर मिक्स करेंगे, गाजर में जो भी मॉइस्चर होगा वो सूजी सोख लेगी और हमारी सूजी अच्छे से फूल के तैयार हो जाएगी। हमें इसे दो से तीन मिनट तक पकाना है और ये देखिए हमारा बैटर काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे और ये देखिए कलर इसका कितना प्यारा आया है। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें आधा कटोरी चीनी यूज़ की है, लगभग सौ ग्राम। अब हमें इसे चीनी घुलने तक पकाना है। ये देखिए इसे हमें लगातार चलाते रहना है और दो से तीन मिनट में हमारी चीनी इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और जैसे ही चीनी मेल्ट होगी ये हमारा बैटर फिर से गीला हो जाएगा। गैस की फ्लेम आपको बिल्कुल भी हाई नहीं करनी है, नहीं तो इन laddu का टेस्ट भी बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। ये देखिए चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो गई है। अब हमने जो कस्टर्ड पाउडर का घोल बना के रखा था वो इसमें ऐड करेंगे। एक बार हम इस घोल को चला लेंगे क्योंकि कस्टर्ड पाउडर नीचे बैठ जाता है, तो हम इसे मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ही हम इसमें ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम आपको मीडियम ही रखनी है, हाई नहीं करनी है। और अब हम इस घोल को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे लगातार चलाते रहना है, नहीं तो हमारा बैटर एक जगह गाढ़ा हो जाएगा।
आप चाहे तो यहाँ पे गैस बंद करके भी मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए, बैटर तुरंत ही गाढ़ा होना शुरू हो गया है। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। कस्टर्ड पाउडर से इन लड्डुओं का टेस्ट और अच्छा आएगा। ये देखिए, हमने कस्टर्ड पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लिया है इसमें। अब हमारा ये मिश्रण गाढ़ा होने लगा है फिर से। अब हम इसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे। मैंने इसमें चौथाई चम्मच इलायची पाउडर ऐड किया है और इलायची पाउडर ऐड करने के बाद इसे फिर से अच्छे से मिक्स करना है ताकि पूरे मिश्रण में इलायची पाउडर मिक्स हो जाए। ये हमारा मिश्रण पूरी तरह से बनके तैयार हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और अब हम इसमें कटे हुए बादाम डालेंगे। अगर आपको कोई और ड्राई फ्रूट पसंद है तो आप वो भी डाल सकते हैं और आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैंने दो चम्मच इसमें ड्राई फ्रूट डाले हैं और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे laddu दिखने में अच्छे लगेंगे। और अब हम इस बैटर को ठंडा होने देते हैं। ज़्यादा ठंडा नहीं करना, दो से तीन मिनट में हमारा बैटर अच्छे से ठंडा हो जाएगा। पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा बैटर अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और उससे हाथ से ऐसे laddu बनाएंगे। दोनों हाथों की मदद से इसे अच्छे से गोल करेंगे और ये देखिए laddu बनके तैयार हो चुका है। इसी तरह हम सारे laddu बना के तैयार कर लेंगे। इन laddu को बनाना बहुत ही आसान है, आप बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएंगे। इसी तरह हम सारे laddu बना के तैयार कर लेंगे। मैं आपको एक laddu और बना के दिखाती हूँ कैसे झटपट laddu बन के तैयार हो जाते हैं। ये देखिए, बिल्कुल ही आराम से ये laddu बन के तैयार हो जाएंगे। उम्मीद है आपको ये recipe पसंद आई होगी। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर रोज़ नई नई recipe देखने को मिले। मिलते हैं फिर से एक नई recipe के साथ।